हेलो दोस्तों फिर से स्वागत है हमाई YouTube चैनल पर एक नया वीडियो के साथ दोस्तों आज मैं बताने वाला हूं कि सीटर मशीन को कैसे चलाया जाता है तो आज मैं बताने वाला हूं तो बने रहे वीडियो के अंद्ध तक तो अभी तक हमाई चैनल को सब्सक्राइब नहीं क पर देख सकते हैं कि मैं स्टार्ट हो चुका है अभी साल पता का रो में ट्रेल इस मसीन पर कट रहा है आप लोग देख सकते हैं कि यहां पे बहुत सारे जरूरी बातों का ध्याना पड़ता है कि यहां पर जैसे में आप तीन रोल चार रोल जितना भी आप रोल सकता है तो इस सब बात का ध्यान रखना पड़ता है तो बने रहे वीडियो के अंतितक और फुल जनकारी हमसे ले आप लोग देख सकते हैं कि यहां पर तीन डोल को लगाया गया है और बरावर करके चलाया जाता यहां पर क्योंकि नहीं चलाएंगे तो आपको मैं बताया ह बहुत डमेज जा सकता है तो आप लोग देख सकते हैं कि यहीं से इस क्रोल को बरावर किया जाता है और चलाया जाते हैं आप लोग देख सकते हैं कि यहां पर जितना भी साइज मिलीजिए घा उतना यहां कoi मिलेगा यहां सारह 11 इंची से लेकर 14 इंची तक का पत्ता यहां पर मतलब सरकल को काटा जाता है आप हमारे order कर सकते हैं और आप अपना material यहां से ले जा सकते हैं कि यहां पर इधर का शिस्टम में अप से खुलते हैं और अपना साइज करते हैं यहीं पर आपको मुलेड मिलेगा और यहीं से कड़ता है यहां पर देख सकते हमारे पास दो परकार का सीटर मेशीन आप लोग देख सकते एक तो यह हो गया और एक यह जो बॉफर के लिए सिर्फ इस्तमाल करते हम लोग इस फिर बहुत बढ़ी चलता है और फ्रेज कटता है इसलिए इस पर यहीं चलाता हूं मैं तो करते हैं क्योंकि विडियो बहुत लंबा हो जाएकी तो अच्छा नहीं लग Dang इसलिए यहीं पर समात करते हैं और हमारा जितने भी ओडियन्स इस वीडियो को देख रहे हमें फूल सपोर्ट किजिए क्यूंकि आप लोग वीडियो देख लेते हैं और हमें सस्क्राइब नहीं करते हैं तो बहुत हिद्दूख होता है तो आप क्यूंकि आपके लिए मैं इ सब्सक्राइब नहीं करते हैं तो हमाई चैनल को जड़ूर सब्सक्राइब करिएगा